छत्तीसगढ़ के वित्त मंत्री ओपी चौधरी ने केंद्र सरकार के आम बजट की सराहना की है। उन्होंने इस बजट को लेकर कहा कि ये अमृतकाल के विजन की नींव है। अमृतकाल के विजन पर फाउंडेशन रखने का काम प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किया है और विकसित भारत बनाने का रोड मैप जुलाई में पूरा हो जाएगा। ये बजट महिला, युवा, किसान और गरीब हर वर्ग के लिए समर्पित है। वहीं छत्तीसगढ़ के बजट को लेकर पूछे गए सवाल पर उन्होंने कहा कि छत्तीसगढ़ सरकार की प्राथमिकता भी निश्चित रूप से मोदी की गारंटी है। राज्य सरकार के बजट का महत्वपूर्ण हिस्सा इस पर समर्पित होगा।
मोदी जी ने देश के अमृत काल के फाउंडेशन रखने की दिशा में जिस विजन और रोड मैप के साथ काम किया है, उसी रोड मैप को चरितार्थ करता हुआ यह बजट आदरणीय निर्मला सीतारमण जी ने पेश किया है। और भारत को दो हज़ार सैंतालीस में विकसित राष्ट्र बनाने का रोड मैप कैसा होगा, किस स्ट्रेटजी, किस रणनीति के तहत हम आगे बढ़ेंगे आने वाले दो दशकों में, इसके लिए रोड मैप जुलाई के पूर्ण बजट में वो प्रस्तुत करने जा रहे हैं। तो, तो मोदी जी ने जो बड़ा लक्ष्य, दीर्घकालिक लक्ष्य भारत के लिए निर्धारित किया है कि भारत एक विकासशील राष्ट्र से विकसित राष्ट्र बनने की दिशा में आगे बढ़ रहा है, उसके फाउंडेशन के रूप में, उसके नींव के रूप में यह बजट काम करेगा। इसमें महिलाओं, युवाओं, गरीबों, इन सब के लिए तो बहुत सारे कल्याणकारी योजनाएं, उनको मदद करनी वाली करने वाली योजनाएं तो है ही, जो कि किसी भी विकासशील देश के ज़रूरतमंद लोगों के लिए ज़रूरी होती हैं। इसके अलावा जो बड़ी और महत्वपूर्ण चीज़ मुझे नज़र आ रही है, जैसा कि निर्मला सीतारमण जी ने भी कोट किया, जय जवान जय किसान जय विज्ञान, और मोदी जी ने उसमें अंतिम शब्द जोड़ा है जय अनुसंधान। तो जब तक कोई राष्ट्र रिसर्च एंड डेवलपमेंट, अनुसंधान की दिशा में, वैज्ञानिक शोध की दिशा में, इनोवेशन की दिशा में, स्टार्टअप्स की दिशा में काम नहीं करता, तब तक वो बड़ा नहीं बन सकता। क्योंकि आज की दुनिया नॉलेज बेस्ड इंडस्ट्री है, इसलिए आज की दुनिया में इनोवेशन सबसे महत्वपूर्ण है। उसके लिए एक लाख करोड़ रुपए का पचास साल का इंटरेस्ट फ्री लोन, किसी के पास कोई आइडिया है, कोई इनोवेशन है, अगर उससे कुछ बड़ा कुछ करना चाहता है तो एक लाख करोड़ रुपए का पचास साल का इंटरेस्ट फ्री लोन की व्यवस्था इस बजट में की गई है, जो भारत में इनोवेशन कल्चर को, दुनिया में भारत को इनोवेशन के हब के रूप में स्थापित करने के लिए, नॉलेज बेस्ड इंडस्ट्री के हब के रूप में स्थापित करने के लिए और भारत को विकासशील से विकसित राष्ट्र बनाने की दिशा में सबसे बड़ा महत्वपूर्ण कदम मुझे नजर आया।
आपने प्राथमिकता क्या होगी सर एज ए वित्त मंत्री?
बहुत सारी चीज़ें आज मैं नहीं बता सकता आपको, लेकिन हमारे पूरे सरकार की सबसे बड़ी जो प्राथमिकता है वो निश्चित रूप से मोदी की गारंटी है। मोदी की गारंटी आ, हमने अपने संकल्प पत्र में घोषित किया था और उसी के अनुरूप निश्चित रूप से हमारे बजट का एक महत्वपूर्ण हिस्सा उस पर समर्पित होगा और निश्चित रूप से आने वाले समय में दीर्घकालिक रूप से छत्तीसगढ़ किस दिशा में कैसे विकास करेगा, छत्तीसगढ़ को कहाँ पहुँचना है, किस चीज़ में हमको उसे आगे लेकर के जाना है। दो हज़ार सैंतालीस में भारत विकसित राष्ट्र बनने जा रहा है, उस दौड़ में छत्तीसगढ़ किसी कुशासन जैसे पाँच साल चला उसे पीछे न छूट जाए, उसका एक रोड मैप, क्या रिफॉर्म एजेंडा होंगे।